पार्लियामेंट्री कमिटीज का काम होता है लोगों का बात को सुनना। क्या करना है वो तो कमेटी तय करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी होता है जेपीसी, और जेपीसी में जो भी वहां विटनेस के रूप में बुलाया जाता है और जिसको भी प्रेजेंटेशन होना होता है उसको बोलना दिया जाना चाहिए। मैं मानता हूं कि बाय एंड लार्ज जेपीसी ने बहुत अच्छा काम किया है और आप लोग को मालूम है इतना बारीकी से किसी ने आज तक कोई जेपीसी ने काम नहीं किया है और इतना ज्यादा स्टेक होल्डर्स को सुनना ये भी अपने आप में रिकॉर्ड है। हम चाहते हैं कि जो संसद सत्र का जो शीतकालीन सत्र होने वाले हैं, इसका पहला सप्ताह का आखिरी दिन से पहले उनको पेश करना है, टेबल करना है लोकसभा में। पार्लियामेंट्री कमिटीज का काम होता है लोगों का बात को सुनना। क्या करना है वो तो कमेटी तय करेंगे। अब जो विटनेस का साथ आप तू तू मैं मैं करेंगे तो फिर वो सार्थक नहीं रहेगा। जो भी सदस्य होता है ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी में वो एम्पावर्ड लोग हैं। ये पार्लियामेंट का व्यवस्था है। सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी होता है जेपीसी, और जेपीसी में जो भी वहां विटनेस के रूप में बुलाया जाता है और जिसको भी प्रेजेंटेशन होना होता है उसको बोलना दिया जाना चाहिए। और जो मेंबर्स है जेपीसी का, उसका दायित्व है सुनना। सुन करके फिर इनसाइड जो मेंबर्स आपस में बात करेंगे तो कितना रिकमेंडेशन करना, किसको एक्सेप्ट करना नहीं करना, वो जेपीसी का अंदरूनी मामला है। लेकिन आप विटनेस को ही आपका मन चाहे बात नहीं बोल रहा है इसलिए आप विटनेस को ही टोकेंगे या विटनेस को ही झगड़ा करेंगे, ऐसा नहीं होता है। अगर कोई मेंबर ने कुछ गलत व्यवहार किया है तो उसका वहां सिस्टम है कमेटी में उसके खिलाफ कार्रवाई करने का। लेकिन मैं मानता हूं कि बाय एंड लार्ज जेपीसी ने बहुत अच्छा काम किया है और आप लोग को मालूम है इतना बारीकी से किसी ने आज तक कोई जेपीसी ने काम नहीं किया है और इतना ज्यादा स्टेक होल्डर्स को सुनना ये भी अपने आप में रिकॉर्ड है। हम हम भी इंतजार कर रहे हैं जेपीसी का रिपोर्ट के लिए। ये बनाया है हम लोगों ने मिलकर के पार्लियामेंट ने, तब इसका जब रिपोर्ट आएंगे हम चाहते हैं कि जो संसद सत्र का जो शीतकालीन सत्र होने वाले हैं, इसका पहला सप्ताह का आखिरी दिन से पहले उनको पेश करना है, टेबल करना है लोकसभा में। उसके बाद हम आगे कार्रवाई का बारे में आपको बताएंगे। अगर टाइमली वो रेडी हो गया तो हम तो स्टिपुलेटेड टाइम में मांगेंगे, अगर नहीं है तो जेपीसी हमको बताएंगे कि दिक्कतें क्या है, लेकिन मुझे उम्मीद है टाइमली वो सबमिट करेंगे।